हमारा Madhya Pradesh तो जब भी बहन याद करो तो मामा याद आ ही जाता है।
बहनों सुनो, क्योंकि आपको पूछना पड़ेगा कि आपकी सुरक्षा के लिए ये सरकार क्या कर रही है।
Madhya Pradesh चुनाव में महिलाओं की भूमिका क्या रही, इसका अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि बीजेपी और कांग्रेस के दिग्गजों का फोकस सबसे ज्यादा महिलाओं पर रहा। सियासत भले ही सनातन से लेकर इधर-उधर के मुद्दों पर गरमाती रही हो, लेकिन राजनीति के केंद्र में सिर्फ महिलाएं ही रहीं। सबसे पहले बीजेपी ने मास्टर स्ट्रोक खेलते हुए लाडली बहना योजना की घोषणा कर दी। मामा की छवि वाले शिवराज भैया कहलाने लगे, तो कांग्रेस ने भी जल्द ही नारी सम्मान और सस्ते गैस सिलेंडर का दाव चला, जिसके बाद आधी आबादी के लिए घोषणाओं की झड़ी लग गई। पार्टियों के वादों का असर वोटिंग ट्रेंड में भी देखने को मिला। 2023 में 74% महिलाओं ने डाला वोट, 34 सीटों पर पुरुषों से ज्यादा मतदान किया। तीन दशकों में तकरीबन 24% बड़ी वोटिंग, पुरुषों की तुलना में करीब ढाई गुना बड़ी वोटिंग। आधी आबादी ने चुनाव दर चुनाव बढ़ चढ़कर वोट किया, तो बीजेपी कांग्रेस ने भी दिल खोलकर घोषणाओं में महिलाओं को शामिल किया। अब पार्टियां भी पूरे हक से दावा कर रही हैं कि बम्पर वोटिंग उन्हीं के पक्ष में है।
और Madhya Pradesh भी मॉडल जिला है, गांव, गरीब, किसान और गरीब कल्याण की योजनाएं और लाडली बहनों ने चमत्कार किया है। आठ से दस परसेंट वोट लाडली बहनों के, महिलाओं के ज्यादा डले हैं, वो भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में गए।
अब नारी सम्मान चूंकि आगे मिलना है तो नेचुरली कुछ तो प्रभाव है ही है उसका। और कांग्रेस चूंकि उनको भरोसा है, पिछली बार जब कमलनाथ जी चीफ मिनिस्टर बने थे तो तीन चार जो मोटी मोटी चीज़ें थी हम लोगों ने लागू कर दी थी, तो उनको भरोसा अगर कांग्रेस ने लिखा है अपने वचन पत्र में तो ये लागू होंगी, इसका लाभ हमें मिलेगा, ये लोगों को भरोसा है, तो उसका भी फायदा है हमें।
बम्पर वोटिंग के पीछे लाडली फैक्टर है या नारी इफेक्ट, ये नतीजों से साफ होगा। लेकिन आधी आबादी का सरकार चुनने के लिए बढ़ चढ़कर हिस्सा लेना महिलाओं के साथ लोकतंत्र को भी मजबूत करता है।
एमपी में आधी आबादी ने किसके वादों पर लगाई मुहर? बीजेपी कांग्रेस की घोषणाओं का वोटिंग पर कितना असर? महिलाओं की बम्पर वोटिंग से किसे फायदा, किसे नुकसान?
नमस्कार, मैं हूँ शरद द्विवेदी और हमारा आज का मुद्दा है बहना बनाम नारी। जी हाँ, बेहिचक आप कह सकते हैं कि ये चुनाव महिलाओं के नाम भी चुनाव है, ये आप कह सकते हैं। दोनों ही पार्टियों ने जो घोषणाएं की, लाडली बहना भारतीय जनता पार्टी की और नारी सम्मान कांग्रेस की, और बाद में ये मसला छत्तीसगढ़ भी पहुंच गया। वहां पर महतारी वंदन बीजेपी की योजना है और गृहलक्ष्मी कांग्रेस की योजना है, और लुब्बे लुआब इसी तरह है, बारह हज़ार रुपये साल में महिलाओं को देना। तो यानी ये तो बात तय है कि महिलाएं केंद्र में आ चुकी हैं राजनीति के भी तैंतीस फीसदी आरक्षण के जरिए, और इसी के साथ महिलाओं पर केंद्रित घोषणाओं के जरिए बीजेपी ने ये मास्टर स्ट्रोक खेलने की कोशिश की, जिसका जवाब तुरंत कांग्रेस ने भी दिया, उसी से अधिक थोड़ा बढ़कर, क्योंकि जब ये घोषणा हुई तो एक हज़ार की बात थी, तो कांग्रेस ने आगे बढ़ते हुए पंद्रह सौ की बात कर दी। आज हम इस आज का मुद्दा में हम रीजन के अलग-अलग सीनियर जर्नलिस्ट से बात करेंगे। मालवा निमाड़ से हमारे साथ होंगी जयश्री पिंगले जी, वरिष्ठ पत्रकार हैं, वो होंगी हमारे साथ। जयराम शुक्ला जी होंगे सीनियर जर्नलिस्ट विंध्य रीजन से, और चैतन्य भट्ट जी महाकौशल रीजन का प्रतिनिधित्व करेंगे, जबलपुर से जुड़ेंगे। और मनोज सैनी मेरे साथी और एग्जीक्यूटिव एडिटर बंसल न्यूज़, वो जुड़ेंगे भोपाल से। आप सभी का मैं बहुत स्वागत करता हूं। जय, सबसे पहले मैं विंध्य चलता हूं जयराम शुक्ला जी की तरफ। जयराम जी, किस तरह देखते हैं आप महिलाओं के योगदान की अगर हम बात करें राजनीति में, इस बार दोनों ही पार्टियों ने पूरी ताकत से महिलाओं को केंद्र में रखकर आगे बढ़ने की कोशिश की और छत्तीसगढ़ तक ये बात पहुंची।
जी जी नमस्कार।
विंध्य रीजन में आपने क्या इंपैक्ट देखा? क्योंकि विंध्य ऐसा माना गया कि कांग्रेस की अधिक पकड़ और बीजेपी की फिसलती पकड़ का एक क्षेत्र माना गया। अब क्या स्थिति है ये तो तीन दिसंबर बताएगा। आप मुझे बताइए कि क्या लाडली बहना नारी सम्मान, इसका असर वहां महिला मतदाताओं पर काफी देखा गया? जी
यदि महिलाओं के परिप्रेक्ष्य में, जो कि आपके ये कार्यक्रम का पूरा फोकस है आज के मुद्दे का, तो पूरे चुनाव में, पूरे मतदान में यदि सबसे बड़ा फोकल पॉइंट है महिलाओं को लेके, वो ये विंध्य ही है।
जी, हम्म। हम्म जी
आंकड़े सबके सामने हैं। तीस सीटें, तीन, तीस सीटों में चौबीस सीटों में महिलाओं का जो वोट प्रतिशत है वो पुरुषों के मुकाबले ज़्यादा है।
हम्म।
जी।
यानी कि पाँच परसेंट से लेके न्यूनतम पाँच परसेंट से लेके और तेरह परसेंट तक
जी।
वोट परसेंट पुरुषों के मुकाबले यहाँ पर ज़्यादा है।
जी। तो आप मानते हैं कि ये टर्न अराउंड कर सकता है, ये परिवर्तनकारी साबित हो सकता है?
जिन 24 यानी 30 में 24 जितनी निश्चित तौर पर ये साफ कोरे स्लेट पे लिखी हुई इबारत की तरह दिख रहा है।
जी।
पहली चीज़ तो ये कि इस क्षेत्र में जो पुरुष महिला असमानता है आर्थिक दृष्टि से, सामाजिक दृष्टि से भी, दुर्भाग्य से ये फ्यूडल इलाका रहा, सामंती इलाका रहा है, तो महिलाएं यहाँ की दमित रही हैं, शोषित रही हैं और वंचित रही हैं संसाधनों से।
जी। जी। हम्म।
तो उस जब भी महिलाओं को सशक्तिकरण की बात होती है तो सबसे पहले चेतना और चैतन्यशीलता इस क्षेत्र की महिलाओं में आता है।
हम्म।
इस बार का जो वोट का ट्रेंड रहा है, यानी कि 34 सीटों में महिलाओं ने पुरुषों से ज़्यादा वोट किए, उनमें से 24 सीटें विंध्य क्षेत्र का होना, 30 सीटों वाले विंध्य, सो कॉल्ड विंध्य मैं कहता हूँ हमेशा, रीवा और शहडोल संभाग, वैसे विंध्य तो आपका आधा सागर संभाग भी है पूरा, मतलब पूरा का पूरा सागर संभाग भी उसी में शामिल होता है और ग्वालियर का भी छोर होता है, लेकिन बघेलखंड जो विंध्य का बघेलखंड हिस्सा है उसमें 30 सीटें हैं।
जी।
तो उसमें ये ये जो फैक्टर है, जो आज का मुद्दा आपने किया है, वो उसका फोकल पॉइंट यही है।
हम्म।
30 में से 24 सीटों में महिलाओं ने पुरुषों से ज़्यादा वोट किया है और वो वोट 5% से 13% तक है।
हम्म।
मैं इमेजिन कर सकता हूं कि इसका कितना बड़ा इफेक्ट होने जा रहा है।
बड़ी बात है, बड़ी बात है, बड़ी, जी जी। बिल्कुल। तो देखिए, ये जयराम शुक्ला जी का विश्लेषण जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट एक फैक्चुअल तथ्य की तरफ ले जा रहा है कि 30 में से 24 सीटों पर 5 से 13 फीसदी अधिक मत प्रतिशत है महिलाओं का। अब ये किधर जाता है ये देखना बहुत दिलचस्प होगा। यानी महिलाएं इन 24 सीटों पर निर्णायक मतदाता के तौर पर मौजूद हैं। जयश्री पिंगले जी की तरफ मैं चलूंगा। जयश्री जी, जरा मुझे समझाइए, मालवा निमाड़ को आपने देखा है और ये हमारा मध्य प्रदेश का एक ऐसा रीजन है जहां महिलाएं बुंदेलखंड की तुलना में, बघेलखंड की तुलना में या महाकौशल की तुलना में अधिक मुखर हैं। खेती किसानी में, व्यवसाय में, यानी धुर झाबुआ में भी आपको कोई केओस्क चलाती हुई आदिवासी महिला मिल सकती है। आप कैसे देखती हैं लाडली बहना या नारी सम्मान योजना जो कांग्रेस की है और महिलाओं के वोट प्रतिशत को मालवा निमाड़ में? जी जी
जी देखिएगा, कुल मिलाकर ये जो लाडली बहना के बाद का जो टर्न है, जो गेम चेंजर सामान्य तौर से हल्के हमें जो चुनाव यहाँ पर दिखाई दिया है, वो एक सिग्निफिकेंट रोल अदा करेगा, ये साफ साफ दिख रहा है। लेकिन विंध्य या चंबल की तरह बहुत बहुत बड़े पैमाने पर यहाँ कोई वोट का टर्न नहीं है महिलाओं का।
हम्म।
और जो इलाका है, अगर हम शहरी इलाकों की बात करें तो ये पूरी तरह से भाजपा के लिए हमेशा का भाजपा का अर्बन एरिया जो है वो भाजपा का गढ़ रहा है।
जी हाँ, जी हाँ।
और हम रूरल एरिया की बात करें तो वो कांग्रेस का कमिटेड एरिया है कुल मिलाकर।
हम्म। जी।
तो हम इन दोनों की अगर कंपैरिजन करते हैं और उसके बीच वहाँ लाडली बहना है और नारी सम्मान है, और नारी सम्मान को लेकर भी और जो कांग्रेस की दूसरी पॉलिसीज़ थी जैसे कि एग्रीकल्चर के लिए बात जो हुई है, फार्मर्स के लिए जो बात हुई है, या इलेक्ट्रिसिटी बिल को लेकर भी एक बहुत ज़्यादा यहाँ पर एक उत्साह था उसको लेकर कि बिल जो है वो कम होने वाले हैं, माफ़ होने वाला है कर्जा, वो तमाम चीज़ें भी चूँकि ये घोषित तौर पर जो रूरल एरिया है, जो ट्राइबल एरिया है, जो कांग्रेस का गढ़ है, वहाँ पर एक इस किस्म का भी एक सेंसेशन हमें चुनाव के दौरान देखने को मिला है।
हम्म।
तो डेफिनेटली यहाँ पर भी महिलाओं का जो रुझान है, खासतौर पर अर्बन एरिया में, वो बहुत बड़े वोट को टर्न करने वाला है। लेकिन वो किस पार्टी की तरफ जाता दिखाई दे रहा है, इसको लेकर बहुत कुछ क्लियरिटी के साथ नहीं कहा जा सकता, क्योंकि जो महिलाओं ने वोट किया है वो लाडली बहना से भी बाहर है, क्योंकि वो उस कैटेगरी से बाहर थी।
जी जी।
जी
बिल्कुल, आपने बहुत बखूबी आपने विश्लेषण किया, यानी महिलाएं सक्रिय तो हैं मालवा निमाड़ में, और लेकिन वो ऐसा भी नहीं है कि जैसा विंध्य में हमें पता चला, जयराम जी ने जिस तरह से हमें बताया कि वहाँ पाँच से तेरह फीसदी अधिक मतदान हुआ है महिलाओं का पुरुषों की तुलना में, अगर हम बात करें चौबीस सीटों की। चैतन्य भट्ट जी की तरफ मैं चलूँगा, फिर मनोज जी की तरफ आऊँगा। चैतन्य जी, महाकौशल में आपने क्या इम्पैक्ट देखा महिलाओं का, और कांग्रेस और बीजेपी, बीजेपी और कांग्रेस की इन दोनों नारी सम्मान से जुड़ी योजनाओं के बरक्स लाडली बहना और नारी सम्मान कांग्रेस? जी जी।
देखिए शरद जी, <clears throat> दोनों ही पॉलिटिकल पार्टी ने इस बार महिलाओं को केंद्र में रखा है, लेकिन मुझे लगता है कि महिलाओं को मुफ्त चीज़ें देने के अलावा उन्होंने इससे महिलाओं को उत्थान के लिए कोई ऐसे प्रयास नहीं दिखाए।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप देखिए कि महिला कितनी महिलाओं को टिकट दी गई, तैंतीस प्रतिशत आरक्षण की बात चल रही है, लेकिन तमाम पार्टियों ने कितने प्रतिशत महिलाओं को टिकट दी।
हम्म।
हमारे जबलपुर में आठ विधानसभाएं आती हैं जिसमें कांग्रेस ने मात्र एक सीट पर महिला उतारा है, भारतीय जनता पार्टी ने तो एक भी नहीं उतारा।
हम्म। हम्म।
ये बात ज़रूर है कि एक बहुत बड़ा तबका है महिलाओं का और वो निश्चित रूप से एक बहुत बड़ी भूमिका भी अदा करता है किसी भी राजनीतिक पार्टी को सत्ता में काबिज होने के लिए। लेकिन जो स्थितियाँ अभी आज की हैं उसमें निश्चित तौर पे भारतीय जनता को इसलिए फ़ायदा मिलता है कि उन्होंने पैसा देना शुरू कर दिया है।
हम्म।
आम आदमी की एक जो स्वाभाविक प्रक्रिया ये होती है कि जो हमें मिल रहा है वो हमारे लिए ज़्यादा महत्वपूर्ण है। सामने वाला कब देगा, आश्वासन दे रहा है, हो सकता है दे या ना दे, इसका भरोसा नहीं किया जा सकता। तो ये लाडली बहना का जो मास्टर, मास्टर स्ट्रोक ShivrajSinghChouhan जी ने शुरू किया था, उसका इम्पैक्ट पड़ा पड़ा है।
हम्म।
लेकिन इसके साथ साथ एक चीज़ हमको और भी देखना पड़ेगी कि जो ओपीएस वाला मसला है वो कांग्रेस के लिए बहुत फ़ायदेमंद साबित हो सकता है, क्योंकि देखिए चार लाख के आसपास सरकारी कर्मचारी हैं और ओपीएस की बहुत लंबे समय से मांग चली आ रही थी और भारतीय और कांग्रेस ने इस मुद्दे को सबसे पहले उठाया और अपने तमाम जो शासित प्रदेश है वहाँ पे ओपीएस को लागू भी कर दिया।
हम्म।
जैसे आप हिमाचल में भी देखिए कि उन्होंने लागू कर दी।
हम्म हम्म।
तो एक ही ओपीएस का मुद्दा सामने नहीं दिख रहा है, लेकिन अंदर अंडर करेंट जो है वो ओपीएस के मुद्दे की भी है। जहाँ तक वोटिंग की बात है, निश्चित तौर पे इस बार वोटिंग काफ़ी हुई है, विशेषकर ग्रामीण क्षेत्रों में हुई है।
हम्म।
और उसके पीछे भी एक कारण ये कि ग्रामीण क्षेत्रों की तमाम समस्याएं हैं, जैसे ट्रांसफार्मर ख़राब है, बिजली नहीं मिल रही है, खाद की किल्लत है।
जी जी।
तो व्यक्ति को ये लगता है, वहाँ के व्यक्ति को लगता है कि हो सकता है कि आने वाली सरकार जो है वो इन तमाम चीज़ों पे जो हमारी परेशानी है वो ख़त्म कर दें। दूसरा जो बिजली वाला मसला है वो पिछली बार भी बहुत मायने रखा था उसने, क्योंकि आप देखिए कि जो सौ डेढ़ सौ यूनिट बिजली फ्री मिल रही थी उसमें तमाम लोगों को फ़ायदा हुआ था, किसी व्यक्ति विशेष को या किसी व्यक्ति विशेष समुदाय को ना फ़ायदा हो के पूरे मध्य प्रदेश के लोगों को फ़ायदा हुआ था। तो एक ये जो सौ यूनिट बिजली फ्री और डेढ़ सौ यूनिट, दो सौ यूनिट हाफ, ये भी एक बहुत बड़ा मुद्दा है। लेकिन ये बात सही है कि महिलाओं ने जिस तरह से बढ़ चढ़ के वोटिंग की है उससे ये लगता है कि जो लाडली बहना का इम्पैक्ट इमीडिएट पड़ रहा है वो तो पड़ा है, इसमें कोई दो मत की बात नहीं है।
जी।
लेकिन अब उसमें कितनी महिलाओं ने, देखिए परंपरागत वोट अलग होता है, जो ट्रेडिशनल वोट है, जो पार्टी से संबंधित वोट है, वो तो उसी को मिलेगा, आप कितनी भी योजनाएं ले आए।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। आता हूँ चैतन्य जी, एक और राउंड के लिए आता हूँ जल्दी से। जी जी जी, बिल्कुल लौटता हूँ, लेकिन ये तो हमें समझना पड़ेगा कि जितनी भी जिस तरह छत्तीसगढ़ ने अडॉप्ट किया तुरंत इस योजना को वैसा का वैसा, जैसे ये मध्य प्रदेश में दोनों पार्टियों ने जिसकी घोषणा की, जैसा मैं बता रहा था आपको कि महतारी वंदन और गृह लक्ष्मी, तो ये बताता तो है कि इस योजना का एक इम्पैक्ट तो फील किया गया है इस चुनाव में और गहरा इम्पैक्ट फील किया।
जी जी जी।
मनोज, मुझे याद है कि आप जब भी मैं बात करूं तो आप जब भी फील्ड में गए तो मैं आपका एक उदाहरण कभी नहीं भूलता हूं, और वो उदाहरण बड़ा इंपॉर्टेंट ये था कि जब आप महिलाओं से बात कर रहे थे तो उनका कहना, जब आपने पूछा कांग्रेस भी तो दे रही है पंद्रह सौ रुपये, तो उसने कहा जो देगा उससे ले लेंगे। तो <laughs> मतदाता का भी नज़रिया अब ये है कि भैया जहां से आ रहा है पैसा वहां से ले लेंगे। एक प्रैक्टिकलिटी भी है मतदाता में, एक व्यवहारिक पक्ष भी है उसका। और कुछ ने ये भी कहा कि भैया क्या दे रहे हैं तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, देना चाहिए, अच्छी बात है। तो ये भी हमने देखा। मैं नहीं कहता ये सारे मतदाताओं की फीलिंग है, लेकिन आप किस तरह देखते हैं कांग्रेस बीजेपी के बीच में इस योजना को?
देखिए शरद जी, एक तो महत्वपूर्ण बात यह है कि मतदाता हिसाब किताब करना सीख गया।
हम्म।
मतलब उसको पता है कि यदि लाडली बहना का पैसा मेरे पास इतना आया है तो लाडली बहना के साथ बाकी जो योजना है, कुल मिलाकर मेरे परिवार में कितना पैसा आया और यदि दूसरी सरकार आएगी तो वो कितना पैसा देगी।
जी। कितना पैसा है? जी। जी।
पर महत्वपूर्ण वहाँ हो जाता है कि वो देंगी और ये आ गया। ये एक बड़ा मतलब महत्वपूर्ण परिवर्तन देखने को मिला।
हम्म।
और जब लोगों से, महिलाओं से, जैसा आप बात कर रहे थे, तो कोई कुछ महिलाएं ऐसी कहती भी मिली हुई कि हम अभी तो ठीक है, लेकिन आगे वाली आने वाली सरकार है तो उसको भी देख लेंगे। तो मुझे लगता है कि दोनों के बीच का एक अंतर यदि हम देखते हैं तो जो लाडली बहना की लंबी कतार, देखिए 24 सीटों की बात जयराम रमेश जी, जयराम शुक्ला जी सॉरी कर रहे हैं, तो वहां देखिए आप पिछली बार 30 में से 24 सीटें भारतीय जनता पार्टी के पास गई और वो 24 सीटों को प्रभावित किया।
जयराम शुक्ला जी।
वो प्रभावित नारी सम्मान से हुई है, लाडली बहना से हुई है, अलग मुद्दा है।
हम्म।
लेकिन जो कहा जा रहा है कि बिंद में थोड़ा भारतीय जनता पार्टी कमजोर दिखाई देगी, तो मुझे लगता है कि लाडली बहना और नारी सम्मान दोनों के बीच का जो असर दिखाई देगा उससे चीजें उतनी अलग नहीं होगी जितना हम सोच रहे हैं। दूसरी तरफ यदि मालवा निमाड़ की तरफ हम जाते, जैसा पिंगली जी कह रही थी, तो वहाँ शहरी मतदाता है, बड़ा समझदार मतदाता है, और दूसरे क्योंकि युवा मतदाता भी, आप देखिए युवा जो युवतियां हैं उनको हम नज़रअंदाज नहीं कर सकते।
बिल्कुल।
करीब करीब 2 करोड़ के लगभग पूरे मध्य प्रदेश में उसने काम किया, लेकिन नारी सम्मान बना हम लाडली बहना की बात कर रहे हैं, तो जो मुझे दिखाई दे रहा है, जैसा फील्ड में बात हुई है, तो इसको नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता।
हम्म।
और आने वाले दिनों में जो भी परिणाम होंगे वो आधी आबादी का असर दिखाई देगा, साफ तौर पर दिखाई देगा।
जयश्री जी, शिवराज जी एक कम्युनिकेटर तो बहुत अच्छे हैं ही, इसमें किसी को कोई संदेह नहीं है, और वो सरकार की योजनाओं को लाडली बहना जिसमें सबसे प्रमुख रही इस चुनाव में, वो उसको बिल्कुल ए बी सी डी से जेड तक ले जाते थे और बहुत सरल शब्दों में समझाते थे कि पहले इतने, फिर इतना कर दूंगा, फिर जैसे भैया के पास पैसा आएगा तो फिर इसको डेढ़ हज़ार कर दूंगा, फिर सत्रह सौ पचास करूंगा, फिर दो हज़ार करूंगा और फिर तीन हज़ार कर दूंगा, और फिर अन्य योजनाओं के आंकड़े। आपको क्या लगता है कि क्या जिस तरह का प्रचार बीजेपी में तमाम बड़े लीडर्स ने, खासतौर से शिवराज जी ने किया, कांग्रेस उसके मुकाबले आपको कहां खड़ी नजर आई अपनी योजनाओं को लेकर, वचन पत्र को लेकर? जी।
देखिए, शिवराज जी की एक बहुत बड़ी खूबी है कि वो बहुत अपने घर के व्यक्ति लगते हैं, बहुत सहज और अपने व्यक्ति लगते हैं। ये उनका एक पॉलिटिकल जो एक कद है, राजनीतिक कद है, वो भूल कर सबके बीच जिस तरह से जाते हैं उसका फ़ायदा हमेशा भाजपा को मिला है और उनकी एक अलग किस्म की ब्रांड वैल्यू है। लेकिन अगर हम कांग्रेस की बात करें तो माफ़ कीजिएगा, जितनी बड़ी बड़ी बातें, मुझे एक योजना याद आ रही जो प्रियंका गांधी ने अपने चुनावी रैली में कही थी कि हम हर बच्चे को भी पैसा देंगे, जो पाँचवीं में जाएगा, जो आठवीं में जाएगा, जो उससे बड़ी क्लास में जाएगा।
आपको पता ही नहीं वो योजना कहाँ चली गई, वो बातें कहाँ चली गई। तो कांग्रेस जो है वो अपनी बातों को नीचे तक ले जाने में बहुत कमज़ोर साबित हुई है और उनका जो इलेक्शन कैंपेन था पूरा, कई बार तो ऐसा लगा कि कांग्रेस कहाँ पर है, हमें ढूंढना पड़ रहा था। और वो अपनी योजनाओं को, अपने एजेंडे को और अपने जो भी उनका संकल्प पत्र, वचन पत्र जो भी उन्होंने बनाया, उसको लेकर भी कोई इस तरह की सनसनी या इस तरह की कोई नीचे तक की हलचल बहुत भाजपा के मुकाबले बहुत कम दिखाई दी। और चूंकि शिवराज खुद ही डेढ़ सौ से ज़्यादा अपनी सभाएं कर चुके थे और जोर शोर से लगे हुए थे, उसके कंपैरिजन में हम बात करें तो कमलनाथ की सभाएं भी बहुत कम हुई, उनका अपना प्रचार का तरीका भी बहुत लिमिटेशन वाला रहा, उसका भी एक असर हमें इस चुनाव में दिखाई दिया। और हमेशा हमें लगा कि कांग्रेस जो है वो जनता के भरोसे ज़्यादा है बजाय खुद के, एक ये भी बात थी। जी।
चैतन्य भट्ट जी, आप किस तरह देखते हैं? जयश्री जी ने जो एक विश्लेषण किया है वो भी विश्लेषण का एक सिरा है आ, कि बीजेपी, ये तो सही बात है, बीजेपी जिस तरह से संगठनात्मक शक्ति के भरोसे, और शिवराज जी निश्चित तौर पर, हालांकि कमलनाथ जी ने भी बहुत परिश्रम किया और एक सौ पैंसठ विधानसभाओं तक अगर शिवराज जी पहुंचे तो 100 से अधिक विधानसभा सीटों तक, मनोज अगर मैं ठीक हूं तो जी 110 के करीब कमलनाथ जी भी पहुंचे, जो मुझे लगता है कि बहुत सेटिस्फैक्ट्री है तमाम चीज़ों के बावजूद।
एक सौ जी जी बिल्कुल, आप एक सौ दस लगभग उन्होंने।
लेकिन शिवराज जी का मुकाबला नहीं। लेकिन क्या अपनी योजनाओं को, अपने वचन पत्र को नीचे तक ले जाने के बनाए जयश्री जी का ये कहना बहुत महत्वपूर्ण है कि वो जनता पर निर्भर रहे, कि जनता देख रही है और जनता हमें बहुत महत्वपूर्ण तरीके से देख रही है और वही निर्णायक रोल अदा करेगी। मतलब हमें अब बहुत ज्यादा कहने की जरूरत नहीं है। आप सहमत हैं इससे? जी
नहीं, देखिए शरद जी, क्या है कि भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस का जो प्रचार तंत्र है ना, उसमें ज़मीन आसमान का अंतर। भारतीय जनता पार्टी किसी भी चीज़ को इतने नीचे तक ले जाती क्योंकि उनका संगठन बहुत मजबूत है।
जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ जी। हम्म
भारतीय जनता पार्टी की एक खासियत है कि हर चुनाव को बहुत गंभीरता से लेती है और बहुत एग्रेसिव चुनाव प्रचार करती है। कांग्रेस के साथ दिक्कत यह है कि कांग्रेस का ना तो प्रचार तंत्र ठीक है, ना वो एग्रेसिव तरीके से अपनी बात लोगों, ये सही कह रही हैं जयश्री के बिल्कुल वो अपनी बात लोगों तक नहीं पहुंचा पा रहे। ये बात सही है कि भारतीय जनता पार्टी ने जिस तरह से शिवराज सिंह चौहान ने जो ला, लाडली लाडली बहना की योजना की शुरुआत की, शिवराज सिंह चौहान के संग सबसे एक बड़ी खासियत यह है कि वो जनता से कनेक्ट है। कमलनाथ और शिवनाथ शिवराज शिवराज सिंह में एक फ़र्क है कि कमलनाथ थोड़ा सा एरिस्टोक्रेटेड व्यक्ति हैं, एरिस्टोक्रेट उसके माने जाते हैं, और शिवराज सिंह चौहान चूंकि सत्रह साल से मुख्यमंत्री हैं और वो जनता की नब्ज़ को पकड़ना जानते हैं, इसलिए उन्होंने इस तरह की जो योजना चुनाव के पहले लागू की है उसका फ़ायदा भारतीय जनता पार्टी को मिलेगा। लेकिन जहाँ तक महाकौशल की बात है तो महाकौशल में इसलिए ज़्यादा प्रचार कांग्रेस ने नहीं किया क्योंकि महाकौशल में पिछली बार चौबीस सीटें अड़तीस में से कांग्रेस के हिस्से में आई थी। और चूंकि का महत्व महाकौशल को काफ़ी मिला कमलनाथ सरकार के दौरान, कि विधानसभा अध्यक्ष भी महाकौशल से, मुख्यमंत्री महाकौशल से, विधानसभा उपाध्यक्ष भी महाकौशल से, दो दो कैबिनेट बैंक रैंक के मिनिस्टर जबलपुर से, तो इसलिए महाकौशल को उन्हें लग रहा है कि आदिवासी बहुल इलाका है और ये हमको इसका फायदा मिलेगा क्योंकि आदिवासी कांग्रेस के पक्ष में जाते हुए दिखाई देते हैं।
जी। जी जी जी। बिल्कुल। जी जी। जयराम जी, एक छोटी टिप्पणी इस पर मैं आपकी चाहूंगा कि नाराजगी की अगर मैं बात करूं कि सत्ताधारी दल जो 18 वर्षों से है Madhya Pradesh में बीजेपी, निश्चित तौर पर इन 18 वर्षों में आप मित्र बनाते हैं तो कहीं ना कहीं शत्रु मैं नहीं कहूंगा, लेकिन नाराजगी का भाव पैदा करने का भी एक तत्व स्वमेव विकसित हो जाता है, ऑटोमेटिक ये बन ही जाता है कि आप, क्योंकि किसी को आप हमेशा के लिए संतुष्ट नहीं कर सकते।
जी। जी।
जैसा ओल्ड पेंशन स्कीम का हवाला दिया, बिल्कुल सही बात है। कर्मचारियों के बीच में अभी दो दिन पहले हमारी बात हो रही थी सीनियर लीडर से बीजेपी के, उन्होंने बिल्कुल माना, सर माथे लिया इस बात को कि ये कर्मचारियों के बीच में बड़ा मसला है और हमें नुकसान पहुंचा सकता है। आप किस तरह देखते हैं बीजेपी कांग्रेस के इस द्वंद्व को यहाँ नीचे पहुंचाने जनता के बीच में, और जनता की नाराजगी का फायदा अगर है तो कांग्रेस को कितना?
जी।
जी।
देखिए, मैं एक इस पर उदाहरण देता हूँ।
हम्म।
हम लोग रस्सा कसी का खेल देखते हैं, एक तरफ एक पक्ष लगता है, एक तरफ एक पक्ष लगता है।
जी हाँ, जी हाँ। हम्म।
इस बार जो रस्सा कसी का जो कांग्रेस का पक्ष है, उधर युवाओं का, बेरोजगारों का आक्रोश है, ओल्ड पेंशन योजना की आकांक्षा है जो कर्मचारी लोग चाहते हैं, इसलिए सड़क पर, ठेलों में, रेस्टोरेंट में, दफ्तर में, हर जगह परिवर्तन की बात चलती है।
हम्म।
लेकिन उसका साइज बहुत छोटा है, जैसे मुश्किल से पंद्रह से बीस लाख का साइज है। एक तरफ रस्से को खींच रही हैं लाडली बहनें, किसान सम्मान जिनके जेब में अभी पंद्रह तारीख को छः हज़ार रुपये गए, लाडली लक्ष्मियाँ जो कि सत्रह अठारह साल की पहली बार वोट डाल रही होंगी, जिनके प्रधानमंत्री आवास के घर बन गए। तो ये ये इस बार बड़ा दिलचस्प मसला है। मतलब नारी बनाम लाडली का ये एक अलग एंगल है चुनाव लड़ने का, लेकिन एक एंगल ये भी है लाभार्थी वर्ग और आकांक्षी वर्ग।
हम्म।
तो आकांक्षी वर्ग कांग्रेस के साथ खड़ा है और लाभार्थी वर्ग भारतीय जनता पार्टी के, जी, तो लाभार्थी वर्ग बीजेपी के साथ खड़ा दिख रहा है, लेकिन उसके आवेग को हम नहीं समझ रहे।
बहुत खूबसूरत बात कही आपने। जी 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 जी।
हम वैसे नहीं समझते जैसे नदी, नदी में दो धाराएं होती हैं, एक सतह से चलती है जिसे धारा कहते हैं, और एक नदी के अंदर चलती है जिसे अंतरधारा कहते हैं।
हम्म हम्म। बिल्कुल सर, आपने अपनी बॉटम लाइन में सब कह दिया, आपने सब कह दिया, लाभार्थी और आकांक्षी का चुनाव है ये।
गंगा जी में हम लोग जाते हैं तो ऊपर देखते हैं। जी।
अब दोनों रस्सी खींच रहे हैं, अब किसका जोर ज्यादा लगता है, आकांक्षी का या लाभार्थी का, ये चुनाव तय करेगा।
जी। जी। जी।
मनोज, कंक्लूडिंग रिमार्क आपका।
जी जी।
आ, बिल्कुल शरद जी, और इसीलिए चुनाव बहुत महत्वपूर्ण हो जाता और इसे हम लगातार ये कहते रहे कि तकरार का चुनाव है, पर तकरार के बीच में मुझे लगता है कि जो आधी आबादी जिस पर हम जिक्र कर रहे हैं, तो आधी आबादी कहीं बीजेपी अपनी तरफ लाने में कामयाब होती दिखाई देगी, क्योंकि वो उस उस जगह जो रस्सी की बात कर रहे हैं उस उनकी रस्सी एक भारी होगी हितग्राहियों की।
जी जी जी
लेकिन जो बेरोजगार युवा है, यू, यूथ को भी आप दो तरह बांटेंगे, एक वो युवा जो बेरोजगार है और एक वो युवा जो हिंदुत्व की बात भी करता है। शरद जी, तो मुझे लगता है उसको भी नजरअंदाज नहीं करना चाहिए।
बिल्कुल देखेंगे, लेकिन ये बॉटम लाइन मुझे बहुत अपीलिंग लगी कि लाभार्थी और आकांक्षी का चुनाव है, बेनिफिशियरी मूलक योजनाएं हैं। एक दिन पहले हमने इस पर चर्चा की है कि क्या ये योजनाएं गेम चेंजर होंगी, और दूसरी तरफ वो वर्ग है जो कहीं ना कहीं अपनी आकांक्षाओं के चलते परिवर्तन की बात करता रहा है, जैसा जयराम शुक्ला जी ने कहा। तो मुझे लगता है कि यही सबसे बॉटम लाइन इस चुनाव की है। और मैं बहुत धन्यवाद कहूँगा विद्वान पैनल को अपने कि उन्होंने अपने अपने अलग अलग एंगल से हमें बड़ा रिच किया अपने विश्लेषण के सिरों से। बहुत शुक्रिया जयराम शुक्ला जी, बहुत धन्यवाद जयश्री जी, और बहुत धन्यवाद करूंगा भट्ट साहब का, और बहुत शुक्रिया मनोज जी आपका। आगे देखिए मोर माटी मोर खबर एक्सक्लूसिव बुलेटिन छत्तीसगढ़। नमस्कार।